हेलो दोस्तों, I am नवीन और इस वीडियो में मैं करूंगा class 10th का क्वेश्चन जो कि मैंने चैप्टर arithmetic progression से लिया है और ये क्वेश्चन मैंने आर डी शर्मा से लिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में हमें दिया है find four numbers in AP whose sum is 20 and the sum of whose square is 120। तो देखिए हमें यहाँ पर फोर नंबर निकालने हैं A.P के जिनका सम 20 है और उनके सम का जो स्क्वायर है वो 120 है। तो देखिए जैसा कि हमें यहाँ पर फोर नंबर्स को निकालना है A.P के, तो हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा इसके लिए, मतलब कौन से नंबर यूज़ करने पड़ेंगे। तो देखिए अगर हमें तीन नंबर निकालने हो तो हमें इस तरह से टर्म्स का यूज़ करना होगा, ठीक है। अगर फोर नंबर निकालने हो तो इस तरह से करना होगा। तो यहाँ पर जैसे कि मुझे फोर नंबर निकालने हैं तो A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी, मैं इन टर्म्स का यूज़ करूँगा। तो मैं इन टर्म्स का यूज़ किस तरह से करूँगा, तो देखिए यहाँ पर सम में हम यूज़ करते हैं इसका। तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा लेट द नंबर्स बी। सबसे पहले हमारा जो नंबर होगा वो होगा ए माइनस थ्री डी, फिर होगा हमारे पास ए माइनस डी और फिर होगा हमारे पास ए प्लस डी और उसके बाद होगा हमारे पास ए प्लस थ्री डी। जब हमारे पास ये नंबर है तो हम ये लिखेंगे then sum of four numbers, तो ये हमें दिया हुआ है 20 के इक्वल। तो यहाँ पर हमें इसका सम लिखना है तो हम इसे लिखेंगे A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D equal to twenty. एक ए प्लस का, ये भी प्लस का ए, ये भी प्लस का ए, ये भी प्लस का ए, तो इस तरह से यहाँ आ जाता है फोर ए, क्योंकि चार है ये, ठीक है। अब ये माइनस थ्री डी है और ये प्लस थ्री डी है, ठीक है, तो ये आपस में हो जाते हैं कैंसिल। अब देखिए ये डी माइनस का है और इधर वाला डी प्लस का है, तो ये भी आपस में हो जाते हैं कैंसिल। तो ये सब डी जो है कैंसिल हो चुके हैं, तो हमारे पास और कुछ नहीं बचा है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं इक्वल टू ट्वेंटी। तो यहाँ पर ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, तो ट्वेंटी अपॉन में फोर, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो इस तरह से ए फाइव के इक्वल आ गया, कि हमें यहाँ दे रखा था देखिए कि sum of whose square is one twenty, तो मतलब अगर मैं सभी टर्म्स का स्क्वायर करूँ और उनको ऐड करूँ, ठीक है, तो मेरा वन ट्वेंटी आता है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि सम ऑफ द स्क्वायर्स ये हमें दिया हुआ है वन ट्वेंटी के इक्वल, तो it means A minus three D का स्क्वायर प्लस फिर ए माइनस डी का स्क्वायर प्लस फिर ए प्लस डी का स्क्वायर प्लस और यहाँ ए प्लस थ्री डी का स्क्वायर, ये पूरा है वन ट्वेंटी के इक्वल। अब हम यहाँ पर आइडेंटिटी लगाएंगे, एक प्लस वाली और एक माइनस वाली। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये होता है A square plus two A B plus B square के इक्वल। तो एक आइडेंटिटी ये लगेगी, दूसरी हम लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो कि होगा A square minus two A B plus B square, दूसरी हम ये लगाएंगे। तो अब देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, तो इट मीन्स मैं इसको लिख सकता हूँ कि ए की two minus two A B, अब ए यहाँ पर ए है, बी यहाँ पर थ्री डी है, तो टू ए बी, बी मतलब थ्री डी plus B square मतलब थ्री डी का स्क्वायर। उसी तरह से यहाँ भी लगाएंगे ए का स्क्वायर, फिर माइनस टू ए बी, क्योंकि ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो माइनस टू, फिर ए बी, ए यहाँ पर ए है, बी यहाँ पर डी है, तो टू ए और बी, बी डी है, प्लस बी का स्क्वायर मतलब डी का स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ए का स्क्वायर, यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगेगी, ठीक है, तो A square plus two A B plus B square, B square B यहाँ पर डी है। इसी तरह से हम यहाँ लगा लेते हैं कि ए का square plus two A B, A यहाँ पर ए है, यहाँ बी थ्री डी है, तो ए और यहाँ थ्री डी और यहाँ प्लस बी स्क्वायर, अब यहाँ पर बी स्क्वायर लिख लेते हैं, यानी कि थ्री डी का स्क्वायर, और ये पूरा का पूरा यहाँ बराबर है वन ट्वेंटी के। काफ़ी बड़ा हो गया ये, ठीक है, तो अभी हम सॉल्व करेंगे छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पर ए का स्क्वायर, यहाँ ए स्क्वायर ही रहेगा, फिर उसके बाद यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो हाँ टू थ्री जा सिक्स, तो माइनस सिक्स और फिर ए डी, उसके बाद थ्री डी का होल स्क्वायर है तो थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन, तो नाइन डी का स्क्वायर, उसके बाद प्लस अब यहाँ ए स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, अब यहाँ पे माइनस टू ए डी हो जाएगा मल्टीप्लाई करके, यहाँ पर डी स्क्वायर ऐसे ही रहेगा अभी, उसके बाद प्लस यहाँ पर ए स्क्वायर रहेगा, यहाँ पर प्लस टू ए डी होगा, उसके बाद यहाँ डी स्क्वायर होगा, यहाँ पर ए स्क्वायर होगा, और यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स, सिक्स ए डी होगा, और यहाँ पर थ्री का square nine plus nine D square होगा, और ये पूरा का पूरा इक्वल है वन ट्वेंटी के। अब देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर प्लस का, ये ए स्क्वायर प्लस का, ये ए स्क्वायर प्लस का और ये भी ए स्क्वायर प्लस का, तो यहाँ पर चार ए स्क्वायर हैं, तो हम यहाँ पर प्लस करके लिख देते हैं फोर ए स्क्वायर। अब आगे देखिए यहाँ पर सिक्स ए डी माइनस है और यहाँ पर देखें तो सिक्स ए डी प्लस है, तो ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल। अब आगे देखें यहाँ टू ए डी माइनस है, यहाँ टू ए डी प्लस है, तो ये भी हो जाते हैं कैंसिल। आगे देखें तो नाइन डी स्क्वायर और ये डी स्क्वायर, तो ये टेन डी स्क्वायर हो गए, ठीक है, और एक डी स्क्वायर ये हो गया तो इलेवन डी स्क्वायर हो गया, और इलेवन डी स्क्वायर में अब हम जोड़ेंगे ये नाइन डी स्क्वायर तो हो जाएगा ट्वेंटी डी स्क्वायर। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं प्लस ट्वेंटी डी स्क्वायर, ये पूरा का पूरा इक्वल है वन ट्वेंटी के। तो देखिए कितना रिड्यूस हो गया कट के ये, और बाकी सॉल्व हुआ ये प्लस हो गया। तो अब देखिए यहाँ हमारे पास एक इक्वेशन है, तो इस इक्वेशन को अगर मैं फोर से डिवाइड कर दूँ तो ये और रिड्यूस हो जाएगी, तो मैं इसको डिवाइड बाय फोर कर देता हूँ। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि डिवाइड बाय फोर, अब यहाँ पर इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर बचेगा ए स्क्वायर, फोर से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ बचेगा फाइव डी स्क्वायर, और फोर से जब वन ट्वेंटी को करेंगे डिवाइड तो बचेगा थर्टी यहाँ पर। तो इस तरह से इक्वेशन रिड्यूस कर लिया मैंने। अब देखिए इक्वेशन तो हमारे पास है, अब हमारे पास इनमें से क्या कुछ पता है, तो अगर हम देखें तो ए हमने भी निकाला था, तो देखिए यहाँ पर हमने ए निकाला था ये फाइव के इक्वल, तो यहाँ पर ए को मैं पुट कर लेता हूँ फाइव के इक्वल, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि ए जो है वो फाइव के इक्वल है, तो इसलिए मैं ए पुट कर रहा हूँ उसके अंदर, तो ए यानी कि फाइव का स्क्वायर हो जाएगा plus five D square equal to thirty. अब उसके बाद फाइव का स्क्वायर हो गया यहाँ twenty five plus five D square equal to thirty, ये ट्वेंटी फाइव राइट में शिफ्ट होगा तो five D square is equal to thirty minus twenty five, तो थर्टी में से ट्वेंटी फाइव गए तो बचा फाइव, तो फाइव डी स्क्वायर फाइव के इक्वल है, तो डी स्क्वायर निकाल सकते हैं हम इजीली, तो फाइव अपॉन में फाइव, तो फाइव बन जा फाइव। इस तरह से डी स्क्वायर जो है वो वन के इक्वल आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से लिख लेता हूँ कि डी का स्क्वायर, यहाँ पर वन का स्क्वायर लिख सकता हूँ, तो इस स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, तो हम यहाँ कह सकते हैं कि डी जो है वो यहाँ पर वन आ गया है। और ये जो हमारी डी की वैल्यू आई है ये प्लस में भी हो सकती है और माइनस में भी हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर डी की वैल्यू माइनस वन और डी की वैल्यू प्लस वन, इससे ही A P बनाएंगे। तो अगर हम डी की वैल्यू वन मान लें तो उससे A P हम इस तरह से बना लेते हैं। तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि if D equal to one the numbers of A P, तो A P के नंबर इस तरह से बनेंगे। तो देखिए हमारे पास नंबर इस तरह से थे कि ए माइनस थ्री डी, फिर था ए माइनस डी, फिर था ए प्लस डी और फिर था ए प्लस थ्री डी, ये था। अब देखिए अगर हम यहाँ पर डी की वैल्यू को पुट करें तो डी वन है, वन थ्री जा थ्री, और ए क्या है फाइव है, ठीक है। तो फाइव में से थ्री का है तो बचेगा टू, तो यहाँ पर पहला नंबर हमारे पास आएगा टू। उसी तरह से फाइव, अब डी वन है तो ये ए फाइव है तो फाइव माइनस वन तो यहाँ आ जाएगा फोर। इसी तरह से ए प्लस डी यानी कि ये फाइव है और डी वन है तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, और यहाँ पर देखिए three into one, D one है क्योंकि तो थ्री हो गया, और प्लस फाइव करेंगे तो ये एट आ जाएगा। और इसी तरह से अगर डी माइनस वन हो तो नंबर जो है A P के किस तरह से बनेंगे, तो हम यहाँ पर अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर माइनस वन पुट करेंगे डी की जगह पर, तो minus three into minus one ये हो गया प्लस, तो प्लस थ्री हो गया, और प्लस थ्री को फाइव में ऐड करेंगे तो होगा एट। तो इस तरह से ये जब हम सॉल्व करते जाएंगे तो इस तरह से बनेगा ये एट सिक्स फोर टू। तो इस तरह से ये नंबर जो हैं इनका सम अगर आप करोगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। ये बाकी के नंबर मैंने लिख तो दिए हैं, आप चाहें तो इनको यहाँ पर रखकर अपने आप पुट करके देख सकते हैं, यही नंबर आएंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम class 10th के लिए पहले से अपलोड है, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।